O T S for salesman में आपका salesman बहुत इजीली उसका एक्सपेंस मैनेज कर सकता है। अब आपका salesman उसका एक्सपेंस खुद यहाँ पे ऐड कर सकता है। यहाँ पे डेट वाइज एक्सपेंस को ऐड किया जा सकता है। salesman को उसके app से यहाँ पे प्लस बटन पे क्लिक करना है ताकि वो उसका एक्सपेंस खुद यहाँ से ऐड कर सकेगा। यहाँ पे सिलेक्ट एक्सपेंस टाइप है, जैसे पेट्रोल, डीजल, फूड, अदर, इस तरीके के एक्सपेंस को बहुत इजीली ऐड किया जा सकता है। जैसे पेट्रोल है तो टू हंड्रेड रुपीज़ सपोज कीजिए कि इस salesman को आज पेट्रोल के लिए लगे, तो रिमार्क में वो कुछ भी ऑप्शनल है यहाँ पे डाल सकता है। जैसे अभी के लिए तो हम यहाँ पे बाइक एंटर कर देते हैं, लेकिन आप आपके salesman को बोल सकते हो कि रिसिप्ट नंबर एंटर कीजिए, तो वो वैसा कर सकते हैं। उसके रिसिप्ट का इमेज भी यहाँ से सेट कर सकते हैं कैमरा गैलरी से। जैसे अगर हम यहाँ पे हमारे पास एक पेट्रोल पंप का फ़ोटो है तो सपोज कीजिए कि हम ये डाल देंगे और ऐड एक्सपेंस करते ही ये एक्सपेंस अब ऐड हो जाएगा। ये तुरंत ओनर को भी ये एक्सपेंस उसके पैनल पे देखने मिलेगा। व्यू रिसिप्ट पे हमेशा के लिए अब ये सेव हो चुका है। इस तरीके से मल्टीपल एक्सपेंस आपका salesman ऐड कर सकता है। तो सपोज कीजिए कि फूड के लिए भी एक्सपेंस आपका salesman ने यहाँ पे ऐड किया फाइव हंड्रेड रुपीज़। रिमार्क में वो रिसिप्ट या कोई भी चीज़ एंटर कर सकता है। जैसे हम अभी करेंगे लंच, तो लंच के लिए हमने ऐड किया। अगर वो कोई होटल का रिसिप्ट है उसके पास तो वो यहाँ से अपलोड कर सकता है। जैसे हमारे पास ये रिसिप्ट हमने अपलोड कर दिया और ऐड एक्सपेंस कर दिया, तो आप यहाँ देख सकते हो हमारा रिसिप्ट के साथ यहाँ पे ये एक्सपेंस अब ऐड हो चुका है। और अब चलिए देखते हैं पैनल पे ये किस तरीके से हमें दिखता है। तो ये हमारा ओनर पैनल हो गया। यहाँ पे expense management का टैब है जिस पे आपको क्लिक करना होगा, जहाँ पे आपको आपके सभी salesman के एक्सपेंस एंट्रीज यहाँ पे देखने मिल जाएंगे। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो स्टेटस अभी पेंडिंग है, डेट क्या थी, कौन से डेट पे ऐड किया था, किसने ऐड किया, नेम, एक्सपेंस का टाइप यहाँ पे फूड पेट्रोल, कितना अमाउंट है, रिमार्क क्या था, और इमेज भी आपको यहाँ पे देखने मिलेगा। जैसे रिसिप्ट और ये पेट्रोल पंप का अभी हमने salesman app से अपलोड किया था। तो इस तरीके से इन चीज़ों को एडिट और डिलीट भी बहुत इजीली कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि कोई एंट्री सपोज गलत हुई, नीचे वाली या ऊपर वाली कोई एंट्री गलत हुई, तो एडिट भी कर सकते हैं। और एक वैलिड एंट्री को अप्रूव भी बहुत इजीली कर सकते हैं। तो देख सकते हो आप यहाँ पे हमने अप्रूव कर दिया। अब इस एंट्री को हमें लगता है कि गलत है तो हमने एडिट कर लिया, इसको 500 को अब हम 400 कर लेंगे प्रॉपर और अपडेट करते हैं, ये अपडेट हो जाएगा और अब इसका स्टेटस हम अप्रूव कर लेंगे। तो इस तरीके से आप प्रॉपरली अब आपका एक्सपेंस मैनेज कर सकते हो।
और फिर आपको ओवरव्यू भी मिल सकता है। यहाँ पे आपको डिलीट ऑल एंट्रीज इस डेट की ये ऑप्शन मिलता है और एक्सपोर्ट फुल मंथ रिपोर्ट का एक एक्सेल फाइल आपको जनरेट होता है ताकि आप कंपनी में प्रॉपर अकाउंट्स मैनेज कर सको। और मैन्युअली भी फिर आप एडमिन पैनल से एंट्री कर सकते हो। salesman सिलेक्ट करना है, एक्सपेंस टाइप सिलेक्ट करना है, अमाउंट सिलेक्ट एंटर करके, रिमार्क एंटर करके अगर इमेज सिलेक्ट करना है तो कर सकते हो। और इस तरीके से बहुत ईजिली अब आप आपके salesman का expense manage कर सकते हो।